जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है जय और मैं आप सभी का एक बार फिर से वेलकम करता हूं आपका अपने YouTube channel the learning fuel पर। दोस्तों एक बार फिर से हम हाजिर हैं आपके सामने एक नई गवर्नमेंट भर्ती अपडेट के साथ। जी हां दोस्तों, अग्निपथ भर्ती योजना के तहत इंडियन आर्मी ने एआरओ यानी कि आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस वाराणसी के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के आजमगढ़, बलिया, चंदौली, देवरिया, जौनपुर, गाजीपुर, इसके अलावा गोरखपुर, मऊ, मिर्जापुर, सोनभद्रा, संत रविदास नगर और वाराणसी डिस्ट्रिक्ट्स के एलिजिबल मेल कैंडिडेट से अग्निवीर इंडियन आर्मी रैली भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए हैं। और आपको बता दें कि ये आपकी आर्मी रैली रणबांकुरे स्टेडियम वाराणसी में होगी। दोस्तों इस वीडियो में हम इस वैकेंसी के बारे में डिटेल से बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर आपकी पोस्ट नेम के बारे में। तो यहाँ पर आपकी पोस्ट रहेंगी agniveer GD यानी कि जनरल ड्यूटी। इसके अलावा यहाँ पर आपकी पोस्ट रहेंगी agniveer technical, agniveer clerk, इसके अलावा अग्निवीर एसकेटी यानी कि स्टोर कीपर टेक्निकल, और इसके अलावा यहाँ पर आपकी पोस्ट रहेंगी Agniveer Tradesmen 10th pass और Agniveer Tradesmen 8th पास। तो ये थी आपकी पोस्ट। अब हम बात करेंगे इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 5 अगस्त 2022 से शुरू होंगे और इसके रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है 3 सितंबर 2022। और अगर बात करें इसके एडमिट कार्ड की डेट के बारे में, तो आप इसके एडमिट कार्ड 25 अक्टूबर 2022 के बाद डाउनलोड कर पाएंगे। और अगर बात करें इसकी रैली की डेट के बारे में, तो इसकी रैली स्टार्ट होगी 16 नवंबर 2022 से लेकर 6 दिसंबर 2022 तक इसकी रैली चलेगी। तो दोस्तों ये थी इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स। अब हम बात करेंगे इसकी एप्लीकेशन फी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, यहाँ पर आपको कोई भी एप्लीकेशन फी का पेमेंट नहीं करना होगा। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं इसकी एज लिमिट यानी कि आपकी उम्र के बारे में। तो यहाँ पर आपकी उम्र 1 अक्टूबर 2022 के हिसाब से काउंट होगी। तो इस डेट के हिसाब से आपकी कम से कम उम्र 17.5 साल तक हो सकती है और आपकी अधिकतम उम्र 21 साल तक हो सकती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि साल 2022-23 के लिए इंडियन आर्मी की जो भी रैलीज होंगी उन सभी के लिए आपकी मैक्सिमम एज में आपको 2 साल तक की छूट दी जाएगी, यानी कि आपकी जो अधिकतम उम्र है वो 23 साल तक हो सकती है। तो ये हो गई आपकी एज लिमिट। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं इसके पे स्केल यानी कि इसके वेतन के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि अग्निवीर को मिलने वाली सैलरी के बारे में हमने एक डिटेल सेपरेट वीडियो बना रखा है, तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वीडियो जरूर देखें। वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि अगर कोई अग्निवीर शहीद हो जाता है तो उस अग्निवीर को शहीद होने पर कितनी धनराशि यानी कि डेथ कंपेंसेशन के रूप में कितनी धनराशि मिलेगी, तो इसका भी हमने एक डिटेल सेपरेट वीडियो बना रखा है, तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वीडियो जरूर देखें। इस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं यहाँ पर आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे agniveer GD यानी कि जनरल ड्यूटी ट्रेड के लिए आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो इस ट्रेड के लिए अप्लाई करने के लिए आपको कम से कम 10वीं पास होना जरूरी है।
और ये जो आपने दसवीं पास करी है इसमें आपके एग्रीगेट यानी कि सभी सब्जेक्ट्स में मिलाकर कम से कम 45% मार्क्स होना जरूरी है और आपके हर सब्जेक्ट में कम से कम 33 यानी कि 33% मार्क्स होना जरूरी है। और वो कैंडिडेट्स जिन्होंने टेंथ ऐसे बोर्ड से पास करी है जहां पर ग्रेड सिस्टम है, तो आपके हर सब्जेक्ट में कम से कम डी ग्रेड होना जरूरी है और सभी सब्जेक्ट्स में मिलाकर यानी कि एग्रीगेट आपका कम से कम सी टू ग्रेड होना जरूरी है। अगर ये क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप Agniveer GD ट्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे agniveer technical ट्रेड के लिए आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो agniveer technical के लिए अप्लाई करने के लिए आपको बारहवीं पास होना जरूरी है और ये जो आपने बारहवीं पास करी है इसमें आपके पास पीसीएम यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, इसके साथ ही साथ आपके पास इंग्लिश भी होना जरूरी है। और ध्यान रहे कि आपके ट्वेल्थ में एग्रीगेट यानी कि सभी सब्जेक्ट्स में मिलाकर कम से कम 50% मार्क्स होना जरूरी है और आपके इंडिविजुअल सब्जेक्ट में यानी कि हर सब्जेक्ट में कम से कम 40% मार्क्स भी होना जरूरी है। तो या तो ये क्वालिफिकेशन हो या फिर आपने बारहवीं पास करी हो पीसीएम के साथ यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के साथ, इसके अलावा इंग्लिश भी उसमें होना जरूरी है। इसके साथ ही साथ आपके पास कम से कम एक साल का आईटीआई कोर्स भी होना जरूरी है रिक्वायर्ड फील्ड के अंदर। और ये जो आपने आईटीआई करी है ये आपने एनसीक्यूएफ यानी कि नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क से करी हो। और ध्यान रहे इस आईटीआई में आपका लेवल फोर या फिर उसके अबव लेवल होना जरूरी है। तो ये हो गई आपकी agniveer technical ट्रेड के लिए क्वालिफिकेशन। अब हम बात करेंगे agniveer Clerk और एसकेटी यानी कि स्टोर कीपर टेक्निकल ट्रेड के लिए आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में। तो इस ट्रेड के लिए अप्लाई करने के लिए आपको बारहवीं पास होना जरूरी है और ये जो आपने बारहवीं पास करी है वो किसी भी स्ट्रीम के अंदर हो सकती है। कहने का मतलब ये हुआ कि आपको जो है बारहवीं पास होना जरूरी है, चाहे वो आपने आर्ट्स से करी हो या फिर कॉमर्स से या फिर साइंस से। लेकिन ध्यान रहे ये जो आपने बारहवीं पास करी है इसमें आपके एग्रीगेट यानी कि सभी सब्जेक्ट्स में मिलाकर कम से कम 60% मार्क्स होना जरूरी है और इंडिविजुअल सब्जेक्ट में यानी कि हर सब्जेक्ट में कम से कम 50% मार्क्स होना जरूरी है। इसके अलावा अगर आपके पास ट्वेल्थ के अंदर इंग्लिश, मैथ्स, अकाउंट्स या फिर बुक कीपिंग सब्जेक्ट है तो इन सब्जेक्ट्स में भी आपके कम से कम 50% मार्क्स होना जरूरी है। तो ये हो गई आपकी agniveer Clerk और एसकेटी ट्रेड के लिए क्वालिफिकेशन। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं agniveer tradesmen 10th pass के लिए क्वालिफिकेशन के बारे में। तो इस ट्रेड के लिए अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली दसवीं पास होना जरूरी है। अगर आप दसवीं पास हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और यहाँ पर आपको बता दें कि इसमें एग्रीगेट परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया नहीं है, लेकिन आपके हर सब्जेक्ट में कम से कम 33% मार्क्स होना जरूरी है। अब हम बात करेंगे Agniveer Tradesmen एट्थ पास के लिए आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में। तो इस ट्रेड के लिए अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली एट्थ पास होना जरूरी है और इस ट्रेड के लिए भी आपका एग्रीगेट परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया नहीं होगा, लेकिन आपके हर सब्जेक्ट में कम से कम 33% मार्क्स होना जरूरी है। तो ये हो गई आपकी Agniveer Tradesmen एट्थ पास के लिए क्वालिफिकेशन। तो दोस्तों ये थी आपकी ट्रेड वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसके सिलेक्शन प्रोसेस में आपके टोटल चार स्टेप्स होंगे। सबसे पहला स्टेप होगा आपका पीएफटी यानी कि physical fitness test. PFT clear करने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है पीएमटी यानी कि physical measurement test. PMT clear करने के बाद में आपका होगा मेडिकल एग्जामिनेशन और फिर लास्ट में आपका होगा रिटन एग्जामिनेशन। तो यहाँ पर वन बाय वन करके हम इन सभी के बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं पीएफटी यानी कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट के बारे में।
तो पीएफटी में सबसे पहले आपकी होगी 1.6 किलोमीटर की रनिंग और इस 1.6 किलोमीटर रनिंग को दो ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, ग्रुप फर्स्ट और ग्रुप सेकंड। ग्रुप फर्स्ट में वो कैंडिडेट्स आएंगे जो इस 1.6 किलोमीटर रनिंग को 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर कंप्लीट कर लेंगे, वो कैंडिडेट्स ग्रुप फर्स्ट में आएंगे और ऐसे कैंडिडेट्स को 60 में से 60 मार्क्स दिए जाएंगे। और वो कैंडिडेट्स जो कि 1.6 किलोमीटर रनिंग को कंप्लीट करने के लिए 5 मिनट 31 सेकंड से लेकर 5 मिनट 45 सेकंड तक का टाइम लेते हैं, तो ऐसे कैंडिडेट्स को ग्रुप सेकंड में रखा जाएगा और आपको 60 में से 48 मार्क्स दिए जाएंगे। तो पीएफटी में ये हो गई आपकी 1.6 किलोमीटर की रनिंग। 1.6 किलोमीटर रनिंग कंप्लीट करने के बाद में पीएफटी में आपका अगला टेस्ट होता है बीम यानी कि पुलअप। तो यहाँ पर पुलअप टेस्ट के अंदर आपको मैक्सिमम 10 पुलअप्स निकालने होते हैं और अगर आप 10 पुलअप्स प्रॉपर वे में सही तरीके से निकाल पाते हैं तो आपको 40 मार्क्स दिए जाते हैं। अगर आप 9 पुलअप्स निकाल पाते हैं तो आपको 33 मार्क्स दिए जाते हैं। अगर आप 8 पुलअप्स निकाल पाते हैं तो आपको 27 मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आप 7 पुलअप्स निकाल पाते हैं तो 21 मार्क्स और अगर आप 6 पुलअप्स निकाल पाते हैं तो आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे। और वो कैंडिडेट्स जो कि 6 पुलअप्स भी नहीं निकाल पाते हैं तो ऐसे कैंडिडेट्स को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। पीएफटी में बीम यानी कि पुलअप टेस्ट होने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है 9 फीट डिश। 9 फीट डिश में एक 9 फीट का लंबा गड्ढा होता है जिसको कि आपको कूदना होता है। और यहाँ पर आपको बता दें कि इस टेस्ट के कोई मार्क्स नहीं जुड़ते हैं, लेकिन आपको इसको क्वालिफाई करना जरूरी है अगले स्टेप्स में जाने के लिए। पीएफटी में 9 फीट डिश क्लियर करने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है जिगजैग बैलेंस। जिगजैग बैलेंस भी क्वालिफाइंग नेचर होगा, यानी कि इसके भी मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, लेकिन आपको इसको क्वालिफाई करना जरूरी होगा। तो दोस्तों ये हो गया इसका पीएफटी यानी कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट। इसके मोड ऑफ सिलेक्शन में पीएफटी क्लियर करने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है पीएमटी यानी कि फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट। और पीएमटी में आपका हाइट, वेट और चेस्ट का मेजरमेंट किया जाएगा। तो यहाँ पर हम ट्रेड वाइज आपके पीएमटी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे Agniveer GD ट्रेड के लिए आपकी हाइट के बारे में। तो Agniveer GD के लिए आपकी हाइट कम से कम 170 सेंटीमीटर तक होना जरूरी है। और अगर बात करें इस ट्रेड के लिए आपके चेस्ट के क्राइटेरिया के बारे में, तो इस ट्रेड के लिए आपका चेस्ट कम से कम 77 सेंटीमीटर और उसमें कम से कम 5 सेंटीमीटर तक का फुलाव होना जरूरी है। अब हम बात करेंगे agniveer technical ट्रेड के लिए आपकी हाइट के बारे में। तो इस ट्रेड के लिए आपकी हाइट कम से कम 170 सेंटीमीटर तक होना जरूरी है। और अगर बात करें इस ट्रेड के लिए आपके चेस्ट के क्राइटेरिया के बारे में, तो इस ट्रेड के लिए आपका चेस्ट कम से कम 77 सेंटीमीटर और उसमें कम से कम 5 सेंटीमीटर तक का फुलाव होना जरूरी है। अब हम बात करेंगे agniveer Clerk और एसकेटी ट्रेड के लिए आपकी हाइट के बारे में। तो इस ट्रेड के लिए आपकी हाइट कम से कम एक सेंटीमीटर तक होना जरूरी है। और अगर बात करें इस ट्रेड के लिए आपके चेस्ट के क्राइटेरिया के बारे में, तो इस ट्रेड के लिए आपका चेस्ट कम से कम 77 सेंटीमीटर और उसमें कम से कम 5 सेंटीमीटर तक का फुलाव होना जरूरी है। अब हम बात करेंगे Agniveer Tradesmen 10th pass और Agniveer Tradesmen 8 pass trade के लिए आपकी हाइट के बारे में। तो इन दोनों ही ट्रेड्स के लिए आपकी हाइट कम से कम 170 सेंटीमीटर तक होना जरूरी है। और अगर बात करें इन दोनों ही ट्रेड्स के लिए आपके चेस्ट के क्राइटेरिया के बारे में, तो इन दोनों ही ट्रेड्स के लिए आपका चेस्ट कम से कम 76 सेंटीमीटर और उसमें कम से कम 5 सेंटीमीटर तक का फुलाव होना जरूरी है। तो दोस्तों ये था आपका पीएमटी यानी कि फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट।
अब हम बात करेंगे यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड्स में मिलने वाली छूट के बारे में। तो वो कैंडिडेट्स जो कि सन्स ऑफ सर्विसमैन यानी कि सर्विसमैन के बेटे हैं, या फिर सन्स ऑफ एक्स सर्विसमैन है, या फिर सन ऑफ वॉर विडो, या फिर किसी एक्स सर्विसमैन की विडो के बेटे हैं, या फिर वो कैंडिडेट्स जो कि वॉर विडो के लीगली अडॉप्टेड सन या फिर सन इन लॉ है, तो ऐसे कैंडिडेट्स को हाइट में कम से कम दो सेंटीमीटर तक की छूट दी जाएगी। अगर बात करें चेस्ट के बारे में तो ऐसे कैंडिडेट्स को चेस्ट में कम से कम एक सेंटीमीटर तक की छूट दी जाएगी। और अगर बात करें वेट के बारे में तो ऐसे कैंडिडेट्स को वेट में कम से कम दो किलोग्राम तक की छूट दी जाएगी। अब हम बात करेंगे उन कैंडिडेट्स के बारे में जो कि आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन हैं, यानी कि ऐसे कैंडिडेट्स जिन्होंने अपने नेशनल को किसी भी खेल के अंदर इंटरनेशनल लेवल पर, या फिर अपने स्टेट को नेशनल लेवल पर, या फिर अपने डिस्ट्रिक्ट को स्टेट लेवल पर, या फिर अपने स्कूल, कॉलेज या फिर अपने यूनिवर्सिटी को किसी भी गेम के अंदर रिप्रेजेंट किया है, और अगर आपने कोई मेडल जीता है या फिर आपने टीम इवेंट के अंदर सिक्स्थ पोजीशन हासिल करी है, तो ऐसे कैंडिडेट्स को हाइट में कम से कम दो सेंटीमीटर तक की छूट दी जाती है। और अगर बात करें चेस्ट के बारे में तो ऐसे कैंडिडेट्स को चेस्ट में कम से कम तीन सेंटीमीटर तक की छूट दी जाती है। और अगर बात करें वेट के बारे में तो ऐसे कैंडिडेट्स को वेट में कम से कम पांच किलोग्राम तक की छूट दी जाती है। तो ये हो गया आपकी फिजिकल स्टैंडर्ड्स में मिलने वाली छूट। तो इसके सिलेक्शन प्रोसेस में पीएमटी क्लियर करने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है मेडिकल एग्जामिनेशन। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि अगर आप मेडिकल के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमने इसका एक डिटेल सेपरेट वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वीडियो जरूर देखें। सिलेक्शन प्रोसेस में मेडिकल एग्जामिनेशन क्लियर करने के बाद में आपका अगला टेस्ट होता है रिटन एग्जामिनेशन। और दोस्तों आपको बता दें कि इसका रिटन एग्जामिनेशन आपका अक्टूबर 2022 में होगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि इसके रिटन एग्जामिनेशन में आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होगी। तो दोस्तों ये हो गया इसका सिलेक्शन प्रोसेस। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि हम जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको बताने वाले हैं इन सभी डॉक्यूमेंट्स के आपको ओरिजिनल कॉपी साथ में लेके जानी है और ओरिजिनल कॉपी के साथ ही साथ आपको हर डॉक्यूमेंट की दो अटेस्टेड फोटो कॉपी भी साथ में लेकर जानी है। तो आइए जानते हैं कि वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको रैली के टाइम साथ में लेके जाने हैं। तो यहाँ पर आपका सबसे पहला डॉक्यूमेंट है आपका एडमिट कार्ड। इसके अलावा आपको जो है अपनी 20 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी साथ में लेकर जानी है। और दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि ये जो आपकी फोटोग्राफ्स होंगी इनका बैकग्राउंड कलर व्हाइट ही होना जरूरी है। फोटोग्राफ्स के अलावा यहाँ पर आपको अपना एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट, इसके अलावा यहाँ पर आपको अपना caste certificate, religion certificate, school character certificate, इसके अलावा यहाँ पर आपको अपना character certificate, unmarried certificate, relationship certificate. दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि रिलेशनशिप सर्टिफिकेट केवल उन्हीं कैंडिडेट्स को लेकर जाना है जो कि सन्स ऑफ सर्विसमैन है या फिर सन्स ऑफ एक्स सर्विसमैन है या फिर सन्स ऑफ वॉर विडो है। तो ऐसे कैंडिडेट्स को अपना रिलेशनशिप सर्टिफिकेट भी साथ में लेकर जाना है ताकि आपको पीएमटी यानी कि फिजिकल मेजरमेंट में छूट मिल सके। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट्स हैं तो वो भी आपको साथ में लेकर जाने हैं ताकि आपको रिटन एग्जामिनेशन में बोनस मार्क्स मिल सके। इसके अलावा अगर आपके पास कोई स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो वो भी आप साथ में लेकर जाएं ताकि आपको रिटन एग्जामिनेशन में बोनस मार्क्स मिल सके। और इन सब के अलावा आपको जो है affidavit, single bank account, PAN card और आधार कार्ड भी आपको अपना साथ में लेकर जाना है। तो दोस्तों ये वो डॉक्यूमेंट्स थे जो कि आपको रैली के टाइम साथ में लेकर जाने होंगे। अब फाइनली हम बात करेंगे कि आप इस वैकेंसी के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने के लिए इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट indianarmy.nic.in पर जाकर आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो था इंडियन आर्मी ने एआरओ यानी कि आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस वाराणसी के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के आजमगढ़, बलिया, चंदौली, देवरिया, जौनपुर, गाजीपुर, गोरखपुर, मऊ, इसके अलावा मिर्जापुर, सोनभद्रा, संत रविदास नगर और वाराणसी डिस्ट्रिक्ट्स के एलिजिबल मेल कैंडिडेट से अग्निवीर इंडियन आर्मी रैली भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए हैं, उसके बारे में वीडियो था। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर हमने आपको जो इन्फॉर्मेशन दी वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और फ्यूचर में इस चैनल पर इसी तरह के यूजफुल वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आपको ऐसे ही यूजफुल वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। So thank you for watching our video. जय हिंद।